राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता फिल्म निर्माता संकल्प रेड्डी ने कहा कि उनकी आगामी film I B seventy one दो हज़ार सत्रह की फिल्म the Ghazi attack का prequel है। Vidyut Jammwal द्वारा डायरेक्टेड और निर्मित आगामी फिल्म नाइनटीन सेवेंटी वन गंगा हाईजैक की कहानी कहती है, जिसने भारत को पाकिस्तान पर रणनीतिक लाभ हासिल करने में मदद की। जब Vidyut Jammwal I B seventy one का विचार निर्देशक संकल्प रेड्डी के पास लेकर आए तो उन्होंने एक स्टैंड अलोन फिल्म से कहीं अधिक की संभावना देखी। रेड्डी ने साझा किया कि जब विद्युत ने मुझे गंगा हाईजैक की घटना के बारे में बताया तो मुझे लगा कि ये बताने के लिए एक शानदार कहानी है, लेकिन जैसे जैसे हम रिसर्च किए और गहराई में गए हमें एहसास हुआ कि ये the Ghazi attack के लिए एक prequel जैसा था। रेड्डी ने कहा कि दोनों फिल्में उन्नीस सौ सत्तर के दशक में सेट है और भारत के सैन्य इतिहास का पता लगाती है, इसीलिए निर्देशक ने एक सिनेमा यूनिवर्स बनाने का अवसर भी इसमें देखा। The Ghazi attack एक क्रिटिक्स द्वारा प्रशंसित फिल्म थी जिसने भारतीय पनडुब्बी I N S Karanj की कहानी बताई थी, जिसने नाइनटीन सेवेंटी वन के भारत पाक युद्ध के दौरान पाकिस्तानी पनडुब्बी पी एन एस गाजी को डुबो दिया था। फिल्म को इसकी प्रामाणिकता, टेक्निकली थिंग्स और अच्छी कहानी के लिए सराहा गया था। आई बी सेवेंटी वन के लिए अपने शोध के बारे में बात करते हुए रेड्डी ने कहा कि जब मैंने इस फिल्म के लिए रिसर्च करना शुरू किया तो मुझे ये एहसास हुआ कि बहुत से लोग ईयर नाइनटीन सेवेंटी वन के गंगा हाईजैक के बारे में नहीं जानते थे। इतिहास से तथ्यों को इकट्ठा करना और इसे एक रूप में आकर्षक ढंग से प्रस्तुत करना एक चुनौती थी, लेकिन एक फिल्म निर्माता के रूप में मैं इस कहानी को दुनिया को दिखाना चाहता था और मुझे खुशी है कि टीम ने इसे पर्दे पर जीवंत करने के लिए कड़ी मेहनत की है। आई बी सेवेंटी वन के लिए रिसर्च और भी गहन था। हम तथ्यों के प्रति ईमानदार होना चाहते थे और घटना में शामिल लोगों को श्रद्धांजलि देना चाहते थे। हमें विमान, कॉस्ट्यूम्स और उसी स्थान को प्राप्त करना था। दर्शकों को उस युग में वापस ले जाने के लिए छोटी से छोटी जानकारी ठीक होनी जरूरी है। तो उम्मीद करते हैं बारह मई को रिलीज होकर के ये कहानी सबको पसंद आएगी। आई बी सेवेंटी वन को सी बी एफ सी द्वारा यू ए सर्टिफाइड दे दिया गया है। साथ ही इसका run time eleven point three seven minute second यानी कि one hour fifty nine minute thirty seven second है। आपका इस बारे में क्या ख्याल है, हमें फटाफट से बताइए कमेंट सेक्शन में। और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और मुझे यानी श्रुति को दीजिए इजाजत। नमस्कार।